दोस्तों, अगर किसी राज्य में माहौल बिगड़ता है, उस राज्य में हिंसा होती है, दंगे होते हैं, माहौल देखते ही देखते ऐसा हो जाता है कि बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है, तो उस माहौल को बिगाड़ा किसने, उस माहौल को बिगाड़ने में भूमिका किसने निभाई, इन सब की जांच होनी चाहिए। सब कुछ पता लगना चाहिए, एक एक चीज पता लगनी चाहिए और इन सब की जांच करके पुलिस अच्छी तरीके से सब कुछ सामने रखेगी, पेश करेगी। पुलिस से उम्मीद की जाती है। Haldwani में जो हुआ, उत्तराखंड के Haldwani में जो हुआ, उसमें भी पुलिस से यही उम्मीद की जा रही थी कि एक एक सच, सब कुछ जनता के सामने रखा जाएगा, एक एक सच, एक एक तस्वीर जनता के सामने रखी जाएगी, सब कुछ बखान किया जाएगा, वो भी सच सच बताया जाएगा। लेकिन क्या जो कुछ भी बताया जा रहा है वो पूरा सच है? सवाल ये उठ रहा है दोस्तों। देखिए, Haldwani में जो हुआ, जिसने भी हिंसा को अंजाम दिया या जिसका भी इसमें हाथ है, जो भी गुनहगार है, उनको सजा मिलनी चाहिए। The Kantap किसी भी तरीके की हिंसा का या किसी भी तरह से अपराधियों का, उपद्रवियों का समर्थन नहीं करता है, मगर आपको पूरा सच बताना हमारी जिम्मेदारी है दोस्तों। और इस खबर में मैं आपको वो सच बताने वाली हूं जो शायद अभी तक इस पूरे मामले में आपको किसी ने नहीं बताया है। दोस्तों, पुलिस को यह भी बताना चाहिए था कि जहां एक तरफ पुलिस ये दावा कर रही है कि उनके ऊपर हमला किया गया और पत्थरों से हमला किया गया, कांच की बोतलें फेंकी गई, पत्थर बरसाए जा रहे थे, बहुत मुश्किल में वहां पर पुलिसकर्मी जो थे वो थे, लेकिन उसी स्थिति में एक मुस्लिम परिवार ऐसा भी था जिन्होंने तकरीबन सात पुलिसकर्मियों की जान बचाई। ये खबर शायद आपको कहीं पर भी नहीं मिली होगी दोस्तों। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं कि पूरी खबर क्या है, पूरा मामला क्या है। उम्मीद करूंगी आपसे कि आप आखिर तक इस खबर में मेरे साथ जरूर जुड़े रहेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं दी कंटाप। दोस्तों, अगर कोई इंसानियत निभाता है ना, तो उस इंसानियत को हमेशा बढ़ावा दिया जाना चाहिए, क्योंकि आज देश में जो माहौल बना दिया गया है उसे अगर कोई मिटा सकता है, उस नफरत को अगर कोई मिटा सकता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ इंसानियत है। और इंसानियत का नाता किसी धर्म, किसी मजहब से नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ आपकी अच्छाई से होता है। आप कितने अच्छे हैं, आप कितनी अच्छाई फैला रहे हैं, आप कितनी इंसानियत रखते हैं, इससे होता है। मैं आपको एक खबर बताने वाली हूं दोस्तों, जो Haldwani कांड में अभी तक शायद आपको मालूम ना हुई हो। मैं आपको बताती हूं, आपकी स्क्रीन पर बिना देर के दोस्तों वो खबर है, और ये खबर क्या कहती है इसको ध्यान से सुनिएगा जो आपको बताने जा रही हूं। ये खबर कहती है कि उत्तराखंड के नैनीताल जिले के Haldwani के मलिक बगीचा में अवैध निर्माण बताते हुए पुलिस जो है वहां पहुंची थी। पुलिस का कहना है अवैध निर्माण है, काफी समय से हम कार्रवाई कर रहे हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ जो इस बार हुआ है। अब ये जो पूरा मामला है, होता क्या है, जैसे ही पुलिस वहां पहुंचती है, ऐसा पुलिस का कहना है, जैसे ही पुलिस पुलिस के मुताबिक वहां पहुंचती है उनके ऊपर हमले शुरू हो जाते हैं। हालांकि वहां के रहवासियों का ये कहना है कि हमने पहले पुलिस को समझाने बुझाने की कोशिश की है, पहले हमने पूछा है उनसे कि आप बिना नोटिस दिए ऐसे अचानक से आकर कार्यवाही कैसे कर सकते हैं। उन पर लाठीचार्ज करने का आरोप है, यानी पुलिस पर लाठीचार्ज करने का आरोप लगाया गया, महिलाओं बच्चों को पीटने का भी आरोप लगाया गया पुलिस पर। इन सबके बीच दोस्तों ये जो खबर जो गायब नजर आई वो ये कि एक मुस्लिम परिवार ऐसा था जो नमाज छोड़कर, अपनी नमाज छोड़कर सात पुलिसकर्मियों को बचाने के लिए आगे आया। जी हाँ, ये खबर कहती है कि सात पुलिस वालों की जान एक मुस्लिम परिवार ने बचाई। बनभूलपुरा थाना क्षेत्र में उपद्रवियों ने, सुरक्षा बलों ने ईंट, पत्थर, पेट्रोल बम, कांच की बोतलें बरसा रहे थे सुरक्षा बलों पर। इस बीच एक परिवार अपनी नमाज छोड़कर पांच से सात पुलिसकर्मियों की जान बचाने के लिए सामने आया। मीडिया रिपोर्ट्स कहती हैं कि उपद्रवियों से पूरा का पूरा परिवार पुलिस वालों के लिए भिड़ गया। यह भी एक खबर है जिसकी सराहना होनी चाहिए। मैंने जैसे शुरुआत में कहा, किसी भी उपद्रवी, किसी भी हिंसा करने वाले का धर्म दोस्तों आप कुछ नहीं कह सकते, वो किसी भी धर्म से हो सकता है। जिसके जो हिंसा कर रहा है उसका कोई धर्म नहीं होता, तो अगर वो अपराधी है उसको सजा मिलनी चाहिए। इस बीच अगर एक मुस्लिम परिवार सात पुलिसकर्मियों की जान बचा गया तो आपको क्या वो खबर सबके सामने नहीं रखनी चाहिए? क्या वो खबर सबके सामने नहीं आनी चाहिए? बिल्कुल आनी चाहिए, बेशक आनी चाहिए, और यही करने का काम हम कर रहे हैं दोस्तों। ये जो खबर है कहती है कि रेस्क्यू टीम ने पुलिसकर्मियों को सुरक्षित बाहर निकाला, परिवार को भी सुरक्षा दी। इलाके की करीब सत्रह से अधिक गलियों में ताबड़तोड़ ईंट पत्थर सुरक्षा बलों पर बरसाए जा रहे थे। इस दौरान करीब सात पुलिस वाले उपद्रवियों से बचते हुए गोपाल मंदिर के आसपास पहुंचे और सुरक्षित जगह ढूंढने लगे। होता क्या है, एक मकान की खिड़की से बच्चे ने बाहर पुलिस वालों को देखकर परिजनों को बताया। इसके बाद परिवार का एक सदस्य गेट खोलने आता है और फिर सभी पुलिस वालों को घर के अंदर बुला लिया जाता है। करीब चार घंटे तक पुलिस वाले, सात पुलिस वाले इस घर के अंदर शरण लेते हैं दोस्तों, वहां पर बैठते हैं, चार घंटे तक छुपे रहते हैं। जब चार घंटे हो जाते हैं, थोड़ा बहुत मामला शांत हो जाता है, तो उपद्रवियों को घर में पुलिस वालों के होने की भनक लगी तो वो घर में भी घुस गए, ऐसा बताया जा रहा है।
कि जितने भी उपद्रवी जो माहौल बिगाड़ रहे थे, जब उनको ये भनक लगी कि पुलिस वाले घर के अंदर छुपे हुए हैं तो वो घर के अंदर भी घुस गए उपद्रवी, जैसा ये खबर कहती है। हालांकि परिजनों ने पुलिस वालों के बारे में कुछ भी नहीं बताया। तब तक रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची, सभी पुलिस वालों को सुरक्षित बाहर निकाला गया। ये खबर ये भी कहती है कि उत्तराखंड के एडीजी एपी अंशुमन ने Haldwani हिंसा को लेकर कहा कि Haldwani के बाहरी हिस्सों से कर्फ्यू हटा दिया गया है। इलाके में स्थिति अभी फिलहाल सामान्य बनी हुई है। हिंसा मामले में पांच लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं, बाकी लोगों के लिए दबिश की जा रही है। सीसीटीवी फुटेज के जरिए मदद ली जा रही है और जरूरी से जरूरी जो कार्यवाही है वो की जा रही है। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये जो मुस्लिम परिवार था दोस्तों, अपनी जान को जोखिम में डालकर इन्होंने पुलिस वालों की जान बचाई, अपनी जान को जोखिम में डालकर। देखिए, हो सकता था, जैसा मैंने कहा, उपद्रवी ये तो नहीं देखेंगे ना कि आप उनके तरफ है या आप उन दूसरे पक्ष की तरफ है, वो सिर्फ उस वक्त उनके दिमाग पर भूत सवार रहता है दोस्तों, और वही माहौल बिगाड़ता है, वही हिंसा को अंजाम देता है। ऐसी स्थिति में इतना साहसी अपना नेचर दिखाना और पुलिस वालों के लिए उपद्रवियों से भिड़ जाना, इसके लिए जिगरा चाहिए जो उस परिवार ने दिखाया। बच्चे भी थे उस परिवार में, वो परिवार चाहता तो पुलिस वालों को अंदर नहीं बुलाता, क्योंकि वो भी ये समझ रहा होगा कि अगर हमने पुलिस वालों को शरण दी तो हो सकता है कि हमारे लिए ये जोखिम बन जाए, हमारे लिए ये खतरा बन जाए। बावजूद इसके उन्होंने पुलिस वालों को, पुलिस वालों की जान बचाई, जबकि घर में बच्चा भी था। ये होती है इंसानियत, इसे आप इंसानियत कहेंगे। और ये खबर Haldwani कांड से लेकर के अभी तक बरेली में जो कांड हुआ है, इस पूरे बीच में कहीं से कहीं तक नजर नहीं आ रही दोस्तों। कोई आपको, हमें नहीं लगता कि कोई आपको ये खबर बताएगा कि असल में क्या हुआ था। ये खबरें वेबसाइट की मीडिया खबरों पे छपी हुई रह जाएंगी, लेकिन आप तक पहुंचाने वाला इन खबरों को कोई नहीं होगा। तो वो जरिया हम बनना चाहेंगे और आप तक जितनी ऐसी खबरें पहुंच सकती है दोस्तों, वो पहुंचाने की कोशिश हम करेंगे। फिलहाल ये जो खबर है इस पर मैं आपका रिएक्शन चाहती हूँ, आपकी प्रतिक्रिया चाहती हूँ। आप क्या सोचते हैं इस खबर को लेकर, आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।